Gwalior में kisan sammelan के बाद News18 India के सुशील कौशिक ने किसानों से खास बातचीत की है। सुनिए क्या कह रहे हैं वो किसान।
Gwalior में आज केंद्रीय कृषि बिल को लेकर kisan sammelan आयोजित हुआ था, जिसमें देश के केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर सहित तमाम नेताओं ने आज केंद्रीय कृषि बिल के फायदे गिनाए। हमारे साथ इस वक्त किसानों की पूरी ये चौपाल है और इन किसानों से जो ग्वालियर चंबल अंचल के दूर दूर के हिस्से से आए हैं, इन किसानों से भी ये जानेंगे कि आखिरकार केंद्रीय कृषि बिल जो है उसको लेकर जिस तरह से दिल्ली में आंदोलन चल रहा है, लेकिन मध्य प्रदेश के दूर दूर से किसान आए हैं, इन किसानों को इस बिल के बारे में कितनी जानकारी है और कितना इन किसानों को ये बिल कारगर लगता है। शुरुआत करेंगे, आप ही बताइए कि जो आज कृषि बिल को लेकर सम्मेलन था, किस तरह से नरेंद्र सिंह ने अपनी बात रखी, क्या समझ में आया आपको?
कृषि बिल के संबंध में जो हमारे केंद्रीय मंत्री माननीय श्री नरेंद्र सिंह जी ने बताया, विरोधियों द्वारा किसानों को भ्रमित किया जा रहा है, उसके बारे में हमें पूरी जानकारी उन्होंने यहाँ पे प्रदान की। और जो बात कही जा रही थी कि मंडियाँ बंद कर दी जाएंगी, तो उन्होंने यहाँ पे बताया कि मंडियाँ कोई भी प्रभावित नहीं होंगी, मंडियाँ यथावत चालू रहेंगी, किसानों को इससे कोई नुकसान होने वाला नहीं है।
बाबा, आप कहाँ से आए हैं और क्या समझ में आया आपको इस कानून को लेकर?
समझ में आया, मैं गांव से आया हूँ।
हाँ
समझ में आया हमारी में कि जो हमारे नरेंद्र मतलब तोमर साहब ने जो बताया मतलब कृषि के बारे में, वो तीन कानूनों के बारे में वो बिल्कुल सही बताया। और जो हमारे हित में है किसानों के में वो बात जो है, जैसे मतलब हम लोग स्वतंत्र हैं, स्वतंत्र हो जाएंगे, अपना माल अपनी इच्छा के अनुसार बेचेंगे, ठीक है ना। हाँ, और जो भी मतलब हम अपने जो है मंडी में भी बेचना चाहें वहाँ भी बेचेंगे।
बाबा, आप ही बताइए कि ये जो कानून है कितना फायदेमंद है, क्या समझ में आया आप लोगों के लिए?
हमारी समझ में आया कि हमारे किसान के हित में बहुत बढ़िया फायदामंद बोला,
फायदा होगा।
फायदा हो।
और भी किसान हैं, युवा किसान हैं जो दूर दूर से आए हैं, आप ही बताइए कि आज जो है आप लोगों ने क्या समझा इस कृषि बिल को लेकर? क्या जो दिल्ली में आंदोलन चल रहा है, जैसा कि बताया तोमर साहब ने कि बरगलाया जा रहा है लोगों को, तो क्या लगा आपको यहाँ?
मुझे ये पता चला इस यहाँ पे सुन के कि किसान को पूरा बहुमत मिला है इस चीज़ का और आगे चल के किसान मजबूत होगा। और माननीय narendra modi जी ने किसान के लिए बहुत बड़ी सौगात दी है, आगे चल के किसानों को बहुत बड़ा फायदा होगा।
क्या क्या फायदा होगा किसानों को, आप लोगों को क्या फायदा होगा?
भारत हमारा कृषि प्रधान देश है और 70% लोग खेती पर निर्भर हैं। आज आपको सोचना चाहिए, किसान जो उससे बेड़ियों में बंधा हुआ था, अपना जो बेचने जाता था, गल्ला वगैरह बेचने जाता था, सीधा मंडी में जाता था, उसे बाहर बेचते थे तो बाहर नहीं बेचने दिया जाता था, इतने उन पर कड़ाई थी। आज वो आज़ाद हो गया, कहीं भी किसी भी कीमत में अपना बेच सकता है।
आप ये बताइए कि जो दिल्ली में आंदोलन चल रहा है, क्या आपको लग रहा है आपके किसानों को बरगलाया जा रहा है, वहाँ बरगला के बिठाया जा रहा है, माहौल बनाया जा रहा है सरकार के खिलाफ?
वहाँ बरगला के ही बिठाया जा रहा है। ये किसानों के हित में है ये वाला कानून, ये बहुत अच्छा है।
जितने किसान आए हैं, ज़्यादातर किसानों का मानना है कि ये कृषि बिल जो है कहीं ना कहीं किसानों के हित में है और आंदोलन लोगों को बरगला कर किया जा रहा है दिल्ली में, जिसके बहाने सिर्फ विपक्षी दल राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं। कैमरामैन खेमचंद के साथ सुशील कौशिक, News18 India, Gwalior.
और मध्य प्रदेश के इंदौर में किसानों की रैली से पहले कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि सरकार किसानों से हर मुद्दे पर बातचीत को तैयार है।
मध्य प्रदेश में किसान सम्मेलन में भाग लेने के लिए, खासतौर पर इंदौर के किसान सम्मेलन में भाग लेने के लिए BJP के महासचिव जो कि अभी खास से मसरूफ हैं वहां पर पश्चिम बंगाल में, जो कि सर आप तो पश्चिम बंगाल में काफ़ी व्यस्त है, उसके बाद kisan sammelan के लिए आप खास तौर पर इंदौर आए, आखिर मतलब किसानों के बीच में ऐसा क्या भ्रम है?
नहीं, कोई भ्रम नहीं है। सब जानते हैं कि इसमें आम किसान सम्मिलित नहीं है और यह किसान आंदोलन चल रहा है, ऐसा लगता है कि इसकी ड्राइविंग सीट पर कोई और बैठा है और मुझे लगता है कि किसान भ्रमित नहीं हो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि किसानों के बीच में जाना, उन्हें समझाना। और मोदी जी ने जो तीनों बिल देश को दिए हैं ये किसानों के हित के हैं और कुछ लोग किसान भाइयों को मिसगाइड कर रहे हैं। मुझे लगता है कि किसानों के बीच में अगर भ्रम पैदा नहीं हो, देश में अशांति नहीं हो, क्योंकि कुछ लोग चाहते हैं कि देश विकास नहीं करे, देश प्रगति नहीं करे और कठपुतलियों की तरह कुछ विदेशी लोगों के हाथ में खेल रहे हैं, तो वे सब टुकड़ा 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 गैंग हो या जो अर्बन नक्सल हैं, ऐसे लोग कहीं ना कहीं इस आंदोलन के पीछे दिखाई देते हैं।
लेकिन जो किसान संगठन है वो बार बार कह रहे हैं एमएसपी, न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी चाह रहे हैं,
वो तो दे ही दिए, सरकार ने कहा कि हम तो लिखित में हमेशा दे देते हैं। वो तो कहा ना न्यूनतम मूल्य जो है वो भी समाप्त नहीं हो रहा और न मंडियाँ समाप्त हो रही। दो ही बात का विरोध था, दोनों बात के लिए सरकार तैयार है।
Contract farming.
Contract farming में भी किसानों का हित का ध्यान रखा गया। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग तो ऑलरेडी अभी हो रही है, जैसे हमारे प्रदेश में आप चले जाएंगे निमाड़ में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है, छिंदवाड़ा में जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं उनके क्षेत्र में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है, ऑर्गेनिक की बड़ी ज़बरदस्त कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है। मुझे एक फर्म मिली थी अभी, उसका बंदा मिला था, वो मेरे साथ काम करता था, उसने कहा कि वो
दीपक बिष्ट का रुख कर लेते हैं, गाजीपुर बॉर्डर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीपक।